प्रिय IAS PCS aspirants, how to start series के अंदर ही चल रहा है। notes कैसे बनाएं? पहली बात यह है कि notes क्यों बनाएं? बिना notes बनाए याद नहीं होगा। बिना notes बनाए आपको प्रिसाइज और कंसाइज लिखना नहीं आएगा। बिना notes बनाए आपको ज्ञान को समेटना नहीं आएगा। यूपीएससी का ट्रेंड ये है, स्वभाव ये है कि 2500 शब्दों से लेकर और 20 शब्दों तक में उत्तर पूछे गए हैं आज तक। पहले जीएस के जो पेपर होते थे, जब दो पेपर होते थे तो उस समय 20 वर्ड्स का 20 वर्ड्स, 50 वर्ड्स, 100 वर्ड्स, 150 वर्ड्स, 250 ऐसे क्वेश्चन आते थे। निबंध 2500 शब्दों का आता था। पीसीएस में निबंध 700-700 शब्दों के तीन आते थे। आजकल पीसीएस में 1200 का एक, एक 800 का आ रहा है। अभी पिछले बार, पिछले वर्षों में वही 700-700 के तीन निबंध आए हैं। यूपीएससी में 1200-1200 के दो आए। कोई ठिकाना नहीं है कितने शब्दों में उत्तर पूछते हैं। मेंस के ऑप्शनल में जो दो पेपर हैं उनमें प्रश्न 600 वर्ड से लेकर 150 तक पूछे गए हैं। कभी 150 150 के हर प्रश्न के चार हिस्से होते हैं, यानी 600 वर्ड। कभी 200-200 वर्ड के तीन हिस्से होते हैं एबीसी, यानी 600 वर्ड। कभी 300-300 वर्ड के दो हिस्से होते हैं, 600 वर्ड। और कभी लिखा ही नहीं होता, सीधे प्रश्न होता है, उसमें भी अनुमानतः 600 वर्ड में आंसर लिखना होता है, लेकिन ये लिखा नहीं होता कि आपको 600 में आंसर देना है। ऐसे ही प्रश्न आते रहे। तो आपके अंदर एक कला होनी चाहिए कि आप वही बात बहुत ज़्यादा शब्दों में और बहुत कम शब्दों में कह सकें। notes बनाना इसलिए ज़रूरी है। पल्लवन सीखना होता है, पीसीएस में पल्लवन आता है, यूपी पीसीएस। जब मैं पीसीएस कहता हूं तो मैं अन्य स्टेट की बात नहीं करता, हालांकि एमपी पीसीएस से मैं बीडीओ हो चुका हूं। जब यूपी में मैं regional audit officer, treasury officer और असिस्टेंट कमिश्नर हुआ था, तीन अलग-अलग सालों में तीन पदों पर, तो उसी बीच में मैं एमपी पीसीएस में बीडीओ भी हुआ था। मैं ट्रेजरी अफसर ज्वाइन कर चुका था और असिस्टेंट कमिश्नर भी मैं रहा हूँ, वहीं से मैंने वॉलंटरी रिटायरमेंट लिया है आईएएस इक्विवेलेंट रैंक से। तो लेकिन तब का एमपी पीसीएस आज का एमपी पीसीएस अलग हो गया, तो इसलिए काफ़ी कुछ चेंजेस हो गए। यूपी पीसीएस भी अलग हो गया, लेकिन यूपी पीसीएस और आईएएस के लिए मैं पढ़ा रहा हूँ लगातार 20 साल से शिखर आईएएस एकेडमी ghaziabad में ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ा रहा हूँ, फेस टू फेस पढ़ा रहा हूँ, ऑन स्काइप के थ्रू देश विदेश के स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हूँ, तो लगातार मैं टच में हूँ। एमपी पीसीएस के लिए मैं कुछ नहीं कह सकता या अन्य स्टेट के पीसीएस के लिए मैं कुछ नहीं कह सकता। पीसीएस जब बोलूँ इसका मतलब यूपी पीसीएस है।
तो ये जो notes बनाने की कला है, उसको, उसका महत्व समझिए। यूपीपीसीएस में हिंदी के पेपर में पल्लवन आता है, यानी फैलाना। एक वाक्य लिखा है, इसके आधार पर आप इसको फैला के 200 शब्दों में लिखिए। समरी सब में आती है, समराइज करना, प्रेसी राइटिंग, प्रेसी राइटिंग सब में आता है, जो स्पेलिंग से प्रेसिस लिखा होता है, तो वन थर्ड करना होता है, वो सब में आता है। सारांश लिखना सब में आता है। इस पैसेज का भाव समझना, कॉम्प्रिहेंशन भरा पड़ा है, तीस तीस क्वेश्चन, चालीस चालीस क्वेश्चन प्री में आ रहे हैं सेकंड पेपर में, यानी सारांश समझ लेना तुरंत। ये कला notes बनाने से ही आती है। अगर आप दूसरों के बनाए हुए notes, वो जो हरे पीले फेसबुक पे पड़े रहते हैं लोगों के, इनसे अपना मन समझाना है, होना हवाना कुछ नहीं है। अपने बिना मरे स्वर्ग नहीं मिलता, कटु शब्द है लेकिन मैं कटु ही बोलता हूँ। अपने मरे बिना स्वर्ग नहीं मिलता। अगर ऐसा होता तो जितने सेठ हैं, ये जाने कितने पुरोहितों को पैसे दे दे के स्वर्ग भेज देते। खुद भोग करते स्वर्ग का, पुरोहित जी इनके बदले स्वर्ग चले जाते, फिर वहाँ से डेलीगेटेड पावर लेके आते और सेठ जी को स्वर्ग का अनुभव करा देते। ऐसा नहीं होता, मरना पड़ता है, खटना पड़ता है, खपना पड़ता है, तेल जलाना पड़ता है। आजकल तो बिजली है, नहीं तो लैंप में तेल जला जला के मैं पीसीएस हुआ हूँ। पसीने छूट जाते हैं गर्मी के मारे। अभी भी सबके घर में एसी नहीं है, आप लोगों के सबके घर में कूलर नहीं है, बहुत से बच्चों के यहाँ तो पंखा भी नहीं है। गर्मी में शरीर का भी तेल निकल जाता है, तब बनते हैं हम आईएएस पीसीएस। हलवा नहीं है, मजाक नहीं है। notes क्यों बनाएं का जवाब मैंने दिया। notes कैसे बनाएं, एक पुस्तक लीजिए notes बनाने के लिए, इतिहास की पुस्तक आपने ली, उसमें कुछ लाइनें इंट्रोडक्टरी होती हैं, उन्हें छोड़ दीजिए, पढ़िए और छोड़ दीजिए। ये देखिए कि ये लाइन इंट्रोडक्टरी है, यानी इसमें परिचय दिया गया है। अब मान लीजिए आपने विजयनगर साम्राज्य के बारे में पढ़ा और उसमें परिचय दिया हुआ है, विजयनगर साम्राज्य मध्यकाल का एक अत्यंत प्रसिद्ध साम्राज्य था जो अपने कला, दर्शन, संगीत आदि के योगदान के लिए जाना जाता है इत्यादि। ये लिखने की जरूरत नहीं। टू द पॉइंट होइए, निष्ठुर होके फालतू चीज़ें पर तलवार चला दीजिए। देखिए notes में क्या लिखना होता है, फैक्ट्स। फैक्ट्स क्या होते हैं? Person, place, time, time, event, यानी व्यक्ति, स्थान और घटना।
यही होते हैं। दो चार चीज़ें और निकल आती हैं कभी कभी लेकिन मुख्य तौर पे ये होते हैं। चाहें तो पर्सन का रजिस्टर अलग बना लीजिए, उसमें फ्लैग लगा लीजिए बीच में, यहाँ पर एंशियंट ख़त्म हो गया, यहाँ मेडिवल, यहाँ मॉडर्न, जैसे हिस्ट्री कर रहे हैं। ज्योग्राफी है तो ये फिजिकल है, ये ह्यूमन ज्योग्राफी है और ये इंडियन ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी, ऐसे करके अलग अलग बांट लीजिए। फैक्ट लिखिए, जहाँ बहुत ज़्यादा समझाया जा रहा हो, बहुत ज़्यादा कहानी सुनाई जा रही हो, उस कहानी की ज़रूरत नहीं है। वे एक महान क्रांतिकारी थे, उनका नाम आज सम्मान से लिया जाता है, उनके नाम पर स्मारक बने हुए हैं ये, लेकिन फैक्ट कोई नहीं आया। बड़ी बड़ी बातें तो की गई हैं लेकिन फैक्ट नहीं आया। लेकिन अगर लिखा है कि उनके नाम पर एक स्मारक नासिक में है, एक स्मारक यहाँ है, मान लो ऐसा करके कुछ लिखा है, तो एक बार को दिमाग में डालिए कि नासिक में स्मारक है इस महान महान क्रांतिकारी के नाम का, चलो आगे लिख लेंगे, देखें तो पहले इन्होंने काम क्या किया। अब काम कोई विशेष नहीं है, एक्स फैक्टर नहीं है। notes बनाने में ये ध्यान रखना है कि एग्जाम में प्रश्न जो आएगा एक्स फैक्टर पे आएगा। जैसे विश्व सुंदरी चुनी जाती है, ऐसे ही notes बनाते समय हमें वाक्यों और शब्दों को चुनना है। आखिर सभी सुंदर लड़कियां खड़ी हैं। यहाँ पर मैं एक हंसी की बात बता दूं, बड़ी बहुत पहले की बात है, जब दूरदर्शन पे एक बार चीन में हुआ एक मतलब चीन सुंदरी का एक कार्यक्रम आ रहा था, जैसे मिस इंडिया होता ना, ऐसे ही मिस चाइना। तो जितनी खड़ी थी मुझे सब एक सी लग रही थी। मेरी बुद्धि भ्रष्ट हो गई उसको देख के। पहले मैं Miss World, Miss Universe, Miss India programme बड़े चाव से देखा करता था। बहुत पहले की बात है, अब तो इतना टाइम नहीं है। जब सरकारी नौकरी में था तो टाइम ज़्यादा रहता था, तो देखता था और मैं गैस करता था, पत्नी के साथ बैठ के गैस लगाता था, बैठ तो नहीं लगाता था लेकिन गैस लगाता था कि इस राउंड में ये लड़की सबसे सुंदर है। कभी-कभी पत्नी और मेरे मतभेद होता था, हमेशा मैं ही जीतता था। तो मैं पत्नी से कहता था कि स्त्री के सौंदर्य को पुरुष ही आंक सकता है, स्त्री को वो आंख नहीं दी है जो कि स्त्री के सौंदर्य को आंक सके। तो मैं गैस करता था और वही होता था। सिर्फ एक बार मेरा गैस गलत हुआ, सुष्मिता सेन और ऐश्वर्या राय के बीच की बात थी। सुष्मिता सेन मिस यूनिवर्स बन गई, ऐश्वर्या राय मिस वर्ल्ड तक रहीं। तो मैंने अखबारों में एक लेख लिखा था कि इस निर्णय की अपील होनी चाहिए क्योंकि ऐश्वर्या राय ज़्यादा सुंदर हैं सुष्मिता सेन से। बाद में मुझे लगा मैं गलत था। जब फिल्में आईं तो सुष्मिता सेन का अभिनय बहुत लाजवाब था और ऐश्वर्या राय का उतना नहीं था। <laughs> <laughs> तो ऐसे ही आपको notes बनाते समय शब्दों का चयन करना, एक्स फैक्टर किसमें है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो महत्वपूर्ण तो हैं बट एग्जाम में नहीं आनी। इसके लिए आपको बैक ईयर पेपर कम से कम तीन साल के आईएएस और पीसीएस के प्री और मेंस के पढ़ने हैं, तो आपकी दृष्टि डेवलप हो जाएगी एकदम। वो संजय वाली दृष्टि जो महाभारत का हालचाल धृतराष्ट्र को सुना रहा है, धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युत्सव, धृतराष्ट्र उससे कह रहे हैं कि जो इकट्ठे हुए हैं जरा उनका हाल तो सुनाओ, चैनल लगाओ जरा। आपकी आंखें वही चैनल बन जाएंगी और आप notes को देखते ही तुरंत सीख। लेकिन practice makes a person perfect, perfection के लिए प्रैक्टिस करनी ज़रूरी है। मैं कई बार कह देता हूं, बड़ा कटु लगता है लोगों को, कड़वा लगता है, स्टार्टिंग के notes तो कूड़ा होते हैं। जी हाँ, कूड़ा होते हैं, गार्बेज। जैसे कि एक मकान बनता है तो जो नींव है, नींव के पत्थर बहुत बदसूरत होते हैं और कभी नहीं दिखाई देते आजीवन, जब तक मकान न गिर जाए सौ दो सौ साल बाद। नींव के पत्थर नहीं दिखते कभी भी, लेकिन सबसे मजबूत होते हैं और पूरी बिल्डिंग उन पर खड़ी होती है। तो अभी जो आप notes बनाएंगे वो वो कूड़ा है जो मकान और प्लॉट की भराई में काम आता है। कूड़ा भी भरा जाता है, तमाम गार्बेज भराई करने वाले भर देते हैं लाके, तो वो कूड़ा है, वो बदसूरत पत्थर हैं जो मकान में कोई देखने नहीं आएगा। जब आपके नाते रिश्तेदार जब मकान देख के जलने आएंगे या आप उन्हें जलाने के लिए बुलाएंगे कि हमने ये मार्बल, ये संगमरमर लगवाया है, ये हमने इतना खूबसूरत मकान बनवाया है, इतना वुडवर्क करवाया है, तो नींव के पत्थर को कोई नहीं देखेगा। ऐसे ही आपके ये notes कूड़ा कहने में बुरा लगता है, लेकिन ये नींव के पत्थर हैं, इन्हीं पर आपके भविष्य के notes टिकेंगे। एक और notes बनाने पड़ेंगे। कूड़ा का मतलब यहाँ कोई बुराई नहीं है, वो ज़मीन की भराई करने वाला कूड़ा है ये। उसके बिना भाई मिट्टी भरी जाती है, कूड़ा भरा जाए। जब बहुत बड़ी ज़मीन होती, किसी ने हज़ार गज का प्लॉट लिया तो तमाम सारा कूड़ा भर के फिर मिट्टी भर दी जाती है पीली पीली रंग की, और उसके बाद उसमें तमाम ईंट पत्थर के टुकड़े फुकड़े। बहुत से लोग अपना मकान डिसमेंटल करवाते हैं, मकान गिरवाते हैं, नया बनवाते हैं, उसको वो उठा ले जाते हैं, वो दूसरे के मकान में भरने काम आता है। तो वो क्या हुआ? कचरा, कूड़ा। शुरू के notes बेटा ऐसे ही होते हैं, ये डायरेक्टली आपके काम नहीं आते हैं। आगे फ्यूचर में कभी भी notes का कोई वास्ता नहीं पड़ेगा, लेकिन जब तक आप ये नहीं बनाएंगे, नींव के पत्थर आप कहें काले काले बदसूरत पत्थर हम नहीं लगाएंगे तो बिल्डिंग नहीं बनेगी। तो आपको ये notes तो बनाने पड़ेंगे। ये टाइम जाएगा, साल डेढ़ साल लगेगा इसमें। इसके ऊपर जो बिल्डिंग खड़ी होगी, अगली बार जब आप फिर से notes बनाएंगे, मेरा प्रिय शिष्य जुबैर आलम खान, उसने कहा लक्ष्मीकांत के मैंने आठ बार notes बनाए। पहली बार में उसने पब्लिक एड नहीं लिया था, वो ज्योग्राफी लिए रहता था। आईएएस के तीन चांस मिस कर दिए थे उसने, आईपीएस अफसर है इस समय।
ज्योग्राफी ले लेके मिस कर दिए थे। फिर जब वो उसे लगा कि मुझे पब्लिक एड लेना चाहिए तो उसने पब्लिक एड लिया और तुरंत ही निकल गया। चार चांस होते थे उस समय जनरल कैंडिडेट के, आगे का चांस खत्म हो गया, नहीं तो आईएएस के लिए फिर से ट्राई करता, प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के लिए। तो उसने आठ बार notes बनाए। कहता था कि पहली बार के notes इतने पेजेस के थे, अगली बार के इतने के, अगली बार के इतने के। उसने बताया कि लास्ट के notes पूरी बुक के, पूरी बुक में बारह चैप्टर हैं। प्री में पहले ऑप्शनल सब्जेक्ट होता था, तो वो बारह चैप्टर एम लक्ष्मीकांत की पुस्तक से उसने notes बनाए तो केवल एक रजिस्टर में सिमट गए। पहले notes आठ रजिस्टर में थे, दूसरे notes जो बने वो कुछ कम में, फिर कुछ कम में, ऐसे करके अल्टीमेटली केवल एक रजिस्टर। और कह रहा था लास्ट में मैंने उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी सॉल्व किए थे, इतने कम में बन गए। और परिणाम क्या हुआ? सिलेक्शन। विक्रम सिंह एक मेरा स्टूडेंट था जो कि आईआरएस है, उसने पहली बार में ही फाइनल notes बनाने की सोची। मैंने कहा बेटा पहली बार में फाइनल notes नहीं बनते हैं, आप कितने विद्वान क्यों ना हो, लेकिन एक बार और बनाने पड़ेंगे। नहीं माना, उस साल नहीं निकला। प्रिलिमिनरी में जीएस और ऑप्शनल सब्जेक्ट के notes जो उसने पहली बार बनाए, फिर दोबारा बनाने की जहमत नहीं उठाई। अगली बार उसे समझ में आ गया, उसने दोबारा notes बनाए, पास हो गया। तो बेटा डेढ़ साल तो आपको नींव भरने के लिए चाहिए चाहिए। मेरे बैचेस हैं, गोल्ड बैच पंद्रह महीने का है, platinum batch public ed include करके है अठारह महीने का है। सवा डेढ़ साल के बैचेस मैंने रखे हैं। ए फोर जो ए फोर बैच जो ग्यारह हज़ार का था, इस समय इक्कीस हज़ार का है, ट्वेंटी वन थाउजेंड, क्योंकि बहुत कुछ नया ऐड हो गया है। ये मोस्ट अफोर्डेबल बैच है और इसके अंदर इतना कुछ मैटर है कि मैं खुद देखता हूँ कि मैंने इतना सस्ता क्यों दे दिया ये बैच, ग्यारह हज़ार में क्यों दे दिया और अब भी इक्कीस हज़ार में क्यों। ये बैच तो नाइन्टी नाइन थाउजेंड से कम का हो ही नहीं सकता जितना परिश्रम मैं कर रहा हूँ। इसके रोज़ वीडियो बन रहे हैं, अभी भी बन रहे हैं, इकतीस मई 2020 तक बनते रहेंगे। और कुछ प्रिंटेड material, रिटन material भी दिया जाएगा, बुक्स दी जा रही हैं सौ से ऊपर, मैगजीनें और किताबें, ये सब चीज़ें। तो आपको notes बनाना तो बहुत ज़रूरी है। तो notes बनाने का तरीका फोटोकॉपी नहीं करना है, यानी ये नहीं कि जो किताब में लिखा वो लिख डाला, आपको शॉर्ट करना है। मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ। एक पुस्तक है संगम युग, इससे notes बनाने हैं मान लीजिए। ये डॉक्टर वी के पांडेय की पुस्तक है, अच्छी पुस्तक है, शारदा पुस्तक भवन इलाहाबाद से प्रकाशित है। मेरे पास स्कैन है लेकिन मैं देता नहीं हूँ किसी को, इसलिए इस पुस्तक की याचना ना की जाए। करते हैं ना लोग, पचासों मैसेज आ जाते हैं, इसलिए कहना पड़ता है बेटा।
लिखा हुआ है ईसवी पूर्व की 1000, पहले मैं पढ़ रहा हूं फिर बताऊंगा notes बनाने के लिए इस पैराग्राफ में से क्या लेंगे। ईसवी पूर्व की 1000 से लेकर प्रथम शताब्दी तक विकसित महापाषाणिक, अंग्रेजी में भी बताऊंगा आगे, दूसरी किताब अंग्रेजी की लूंगा। महापाषाणिक संस्कृति के अस्तित्व के अनंतर दक्षिण भारतीय ऐतिहासिक युग का श्री गणेश होता है। इस लाइन में इंपॉर्टेंट क्या है, ऐसे लिखना है, संगम युग डैश 1000 बीसीई से फर्स्ट सेंचुरी सीई, ठीक है, पूरी लाइन इतने में आ गई। इस युग के प्रारंभिक जनजीवन, धार्मिक और सामाजिक परंपराओं, राजनीतिक, आर्थिक और कलात्मक जीवन पर प्राथमिक विशद प्रकाश जिस साहित्य से पड़ता है वो संगम साहित्य कहलाता है। आपने पढ़ लिया, दैट्स ऑल, लिखने की जरूरत नहीं। मतलब संगम, संगम युग जब हम पढ़ रहे हैं, संगम साहित्य, तो साहित्य में और क्या होगा, परंपराएं होंगी, धर्म होगा, जीवन होगा, अर्थनीति होगी, राजनीति होगी, कला होगी, यही तो होगा। ये तो कॉमन सेंस है, इसको लिखने की क्या जरूरत, लिखना है। इसके बाद आगे लिखा है, इससे पूर्व का दक्षिण भारतीय इतिहास हमें प्रामाणिक रूप से किसी अन्य साहित्यिक ग्रंथ से प्राप्त नहीं हो पाता, नहीं लिखना है। संगम का अभिप्राय दक्षिण भारतीय पांड्य नरेशों द्वारा संगठित विद्वान लेखों की परिषद से है, जिसमें उपस्थित होकर तमिल कवि अपनी कविताओं में दक्षिण भारतीय परंपराओं को निबद्ध करके उन्हें साहित्यिक स्वरूप प्रदान करने हेतु लिपिबद्ध करने की अनुमति प्राप्त करते थे। अब बहुत से लोगों को तो हिंदी समझ में नहीं आएगी, तो बेटा हिंदी मीडियम कहलाना फिर बेकार है। अगर आपकी समझ में हिंदी नहीं आती है तो काहे के हिंदी मीडियम की, फारसी मीडियम लो या अरबी मीडियम लो, फिर नहीं जानते, अरबी फारसी नहीं जानते तो कम से कम हिंदी मीडियम तो ना कहो अगर ये नहीं समझते हो। इतना तो समझना चाहिए। अगर आपका मीडियम हिंदी है, हिंदी वो नहीं है जो धुक धुक मंडल और धूम्र दंडिका पंडिका टाइप की, या अमिताभ बच्चन ने जो मास्क की हिंदी बनाई थी, ये सब हिंदी का अपमान है, घोर इंसल्ट है हिंदी की। ये हिंदी नहीं होती है, हिंदी ये है, और ये विशुद्ध हिंदी है और एकदम नॉर्मल हिंदी है, ये यही होती है हिंदी। इस लाइन में क्या लिखेंगे, इस लाइन में लिखें, अब आप अपने notes में लिखेंगे संगम अर्थात दक्षिण भारतीय पांड्य नरेशों की विद्वत परिषद, जिसमें तमिल कवि अपनी कविताओं को सुनाते थे और मान्यता प्राप्त करते थे। आगे लिखा है, इन कवियों को राजकीय संरक्षण प्राप्त होने के कारण विशाल साहित्य सृजित हुआ, किंतु आज उपलब्ध संगम साहित्य उसका एक हिस्सा मात्र है। एक लाइन लिख दो, ये, ये कवि अधिकतर राजकीय संरक्षण प्राप्त कवि थे, आज सभी साहित्य उपलब्ध नहीं है, बस। अब इसके बाद इसमें हेडिंग लिखा है तमिलकम, तमिल प्रदेश। संगम साहित्य के अंतः साक्ष्यों के अनुशीलन से विदित होता है कि तमिल भाषा भाषी लोगों के क्षेत्र को तमिलकम कहा जाता था।
जिसका प्रसार कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों की उपत्यकाओं के मध्य था, घाटियों, और भारत का धुर दक्षिणी भाग माना जाता था। तो लिखो, अपने notes में लिखना है, संगम साहित्य तमिल भाषा भाषी तमिलकम क्षेत्र का साहित्य है जो कृष्णा और तुंगभद्रा के बीच का भारत का धुर दक्षिणी भाग है। ठीक है, हो गया। इस क्षेत्र में लगभग उत्तर पूर्व में तिरुपति की पहाड़ियां, उत्तर पश्चिमोत्तर भाग में कर्नाटक का पठारी दक्षिणी क्षेत्र, पूर्व पश्चिम कुछ नहीं लिखने की जरूरत है, इसकी सीमाएं कोई नहीं पूछेगा। ईसा की प्रारंभिक शताब्दियों से बहुत पहले यानी 500 ईस्वी पूर्व के आसपास यहाँ छोटे छोटे राज्य थे जिनमें चेर, चोल और पांड्य राज्यों ने शासन किया था। कुछ नहीं लिखने की जरूरत है। दक्षिण भारतीय प्रदेशों में महाराष्ट्र के विदर्भ और अश्मक के साथ उड़ीसा के कलिंग का उल्लेख ऐतरेय ब्राह्मण, अंगुत्तर निकाय और अष्टाध्यायी में प्राप्त होता है। ये एग्जैक्टली उससे संबंधित नहीं है, लेकिन ये प्री में आने लायक क्वेश्चन है, तो आप इसके notes जब लिखेंगे तो दक्षिण भारतीय प्रदेशों महाराष्ट्र के विदर्भ और अश्मक के साथ उड़ीसा के कलिंग का उल्लेख ऐतरेय ब्राह्मण, तो लिखना है प्राचीन भारतीय साहित्य के ऐतरेय ब्राह्मण, अंगुत्तर निकाय और अष्टाध्यायी में दक्षिण भारत के कुछ प्रदेशों का वर्णन पाया जाता है, जैसे कि विदर्भ, अश्मक और कलिंग। बस हो गया। फिर आगे दिया है इन्होंने, किंतु धुर दक्षिण भाग चेर, चोल और पांड्य का उल्लेख कात्याय वार्तिककार कात्यायन ने किया है। आगे अगली लाइन लिखनी है, चेर, चोल और पांड्य का उल्लेख वार्तिककार कात्यायन ने किया है। कौटिल्य और मेगास्थनीज ने मात्र पांड्य राज्य विषयक उल्लेख दिए हैं। अशोक के अभिलेख वांग्मय, अभिलेखीय वांग्मय दूसरे, पांचवें, तेरहवें अभिलेख में दक्षिण भारतीय राज्यों और उनके राजनयिक के संबंधों का उल्लेख प्राप्त होता है। एक लाइन लिखोगे, अशोक के कुछ अभिलेखों में, ये दूसरा, पांचवा, तेरहवां लिखने की जरूरत नहीं है, अशोक के कुछ अभिलेखों में भी कुछ दक्षिण के राज्यों का इन इन्हीं मतलब चेर वगैरह जो है, चेर, चोल, पांड्य, इनका उल्लेख प्राप्त होता है। अगली लाइन इन्होंने लिखी है पांडे जी ने, हाथी गुम्फा अभिलेख में उल्लिखित है कि महाराज खारवेल ने अपने शासन के ग्यारहवें वर्ष में तमिल राज्यों के प्राचीन संघ को सफलतापूर्वक सैनिक अभियान के अंतर्गत विनष्ट किया था। अब तुम लिखोगे अपने notes में, हाथी गुम्फा अभिलेख कहता है कि कलिंगराज खारवेल ने अपने शासन के ग्यारहवें वर्ष में जो तमिल राज्य संघ को पर विजय प्राप्त की थी। ये तरीका है notes बनाने का। अब मैं इंग्लिश की एक बुक लेकर बताता हूँ। पुस्तक का नाम है कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। मैं क्लास में ऐसे ही पढ़ाता हूँ, हर चीज़ बताता हूँ, कोई चीज़ छोड़ता नहीं हूँ। Constitutional law by doctor J N Pandey, इसमें मैं फंडामेंटल राइट का चैप्टर ले रहा हूँ। बुक में लिखा हुआ पढ़ रहा हूँ, फिर बताएं, बताना है कि notes में तुम क्या लिखोगे। Origin and development of fundamental rights, part, ये हेडिंग तो सेम लिखोगे। Part third of constitution contains a long list of fundamental rights, लिखने की जरूरत नहीं है। This chapter of constitution of India has very well been described as Magna Carta of India. ये क्वेश्चन कई बार आता है, तो लिखना है कि part three, part three of constitution that is fundamental rights is described as Magna Carta of India. Magna Carta मतलब, मैग्ना कार्टा माने ग्रेट चार्टर। चार्टर का मतलब क्या? लिखित अभिलेख, written document of India. As early as 1214 the English people exact, uh, exacted the assurance from King John for respect of the then ancient liberties. अगली लाइन लिखोगे, Magna Carta starts from the king's assurance for liberties in 1214. 1214 ईस्वी में राजा ने, ब्रिटेन के राजा ने जो व्यक्तिगत स्वतंत्रताओं के लिए आश्वासन दिया था, मैग्ना कार्टा वहां से प्रारंभ होता है। The Magna Carta is the evidence of their success which is a written document. आगे लिखने की जरूरत नहीं, रिटन डॉक्यूमेंट तो है, ये कार्टा का मतलब ही होता है charter. This is the first written document relating to the fundamental rights of citizens, ये ऊपर बता ही दिया है। Thereafter from the time of the king had to accede, uh, to many rights to his subjects. फिर आगे राइट्स जुड़ते रहे। In 1689 the bill of rights was written, ये लिखना है तुम्हें अपने notes में। In 1689 the bill of rights was written consolidating all important rights and liberties of the English people. तो सिंपली तुम्हें अपने notes में लिखना है, in 1689 the bill of rights was written. Fundamental right की तो बात चली रही है। The French declaration of rights the man and citizen 1789 declared the natural inalienable and sacred rights of man. अब इसमें तुम्हें लिखना है French, uh, bill of rights is called man and citizen 1789। फ्रांसीसी राज्य क्रांति हुई थी ना, डिक्लेयर्ड द नेचुरल इनएलिनेबल, यानी जिनको अलग नहीं किया जा सकता, प्राकृतिक हैं जो और पवित्र हैं वो अधिकार। इतने लिखने की जरूरत है। Following the spirit of Magna Carta of the British and declaration of rights of man and citizen of France, the Americans incorporated bill of rights in their constitution.
लिखने की जरूरत नहीं है। फ्रांस को देखा, ब्रिटेन को देखा तो अमेरिकन्स ने कहा हम भी, तो उन्होंने भी बना दिया। Americans were first to give Bill of Rights a constitutional status. ये लाइन इंपॉर्टेंट है। Americans were first to give Bill of Rights a constitutional status. Britain में तो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन ही नहीं है। फ्रांस में इसे अलग से एक डॉक्यूमेंट माना गया था, ब्रिटेन में भी एक अलग डॉक्यूमेंट है। अमेरिका ने इसे संविधान में शामिल किया, तो इसलिए अमेरिका प्रथम है संविधान में स्थान देने वाला। Thus, when the Constitution of India was being framed, the background of incorporation of Bill of Rights was already present. यानी भारत का संविधान जब बना तो बिल ऑफ राइट्स का बैकग्राउंड बन चुका था अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस के द्वारा। तो ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। The framers took inspiration from this and incorporated the full chapter in the Constitution. एक ही बात लिखनी है, पूरा पैरा है, मैं नहीं पढ़ रहा, इसी बारे में है। सिंपली एक बात लिखनी है। In Indian Constitution the fundamental rights were, uh, based on the Nehru report, Nehru report, Motilal Nehru की Nehru report, and it is a part of Constitution as, uh, part 3. तो इस तरह से आपको अंग्रेजी के notes बनाने हैं। देखो, मुख्य तौर पर जो notes बनाना है ये डूब के पढ़ना है। बेटा, एक तुमने शेर सुना होगा, ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। आजकल पता नहीं शेर व शायरी से कुछ लोग दूर हो गए हैं, इसे सांप्रदायिक समझने लगे हैं, लेकिन सांप्रदायिक नहीं है ये। भाषा और कोई भी चीज़ सांप्रदायिक नहीं होती है। तो ये इश्क जो तुमने किया है यूपीएससी के करियर से, आसान नहीं है, लेकिन इतना कठिन भी नहीं है कि ना किया जा सके। बड़ा मज़ा आता है तैयारी करने में, जितना गहरे डूबते जाएं उतना ही आनंद आता है। ज्यों-ज्यों बूढ़े श्याम रंग त्यों-त्यों उज्जवल होए, मेरे ख्याल से बिहारी का है। जैसे जैसे इस काले रंग में डूबते हैं, श्याम रंग, श्याम माने काला, काले रंग में डूबते डूबते हैं तो और साफ होते जाते हैं, उज्जवल होते जाते हैं। उलट बांसी है, एक तरह का विरोधाभास है, लेकिन श्याम रंग का मतलब कृष्ण के रंग में। जैसे जैसे कृष्ण के रंग में डूबते हैं, प्रेम में डूबते हैं, भक्ति में डूबते हैं, वैसे वैसे आत्मा निर्मल होती चली जाती। ऐसे ही तैयारी में जैसे जैसे हम पुस्तकों में डूबते हैं तो हमारी तैयारी इतनी अद्भुत होती जाती है, हमारा ज्ञान इतना बढ़ जाता है, तब तुम्हें समझ में आएगा कि मैं सही कह रहा हूँ। डेफिनेटली बाकी बहुत से लोग गलत कह रहे हैं। इसके बिना काम चलेगा नहीं। बाजार से जो notes लिए हैं, जो आईएएस टॉपर के कह के बेचे जा रहे हैं, वो उन्हीं लोगों ने बैठ के लिखे हैं जिनका धंधा है उनको बेचना। कोई आईएएस टॉपर अपने notes नहीं बेचता है।
एक आध लोग आजकल ये धंधा भी करने लगे क्योंकि आजकल तो आईएएस करने के पहले सोच के चलते हैं कि हमें करोड़ों कमाने हैं। उनकी बात मैं नहीं कह रहा, पता नहीं वो होते भी हैं कि नहीं होते हैं, I can't say. मैं इस पर कोई फतवा जारी नहीं कर सकता कि ऐसा होता होगा, हुआ होगा। लेकिन notes बनाए बिना आज भी गुजारा नहीं है। मेरी जानकारी में जितने बच्चे मेरी एकेडमी शिखर से या कानपुर की मेरी भाई की एकेडमी utkarsh से निकलते हैं, अनिवार्य रूप से सबने notes बनाए होते हैं। मेरा सूत्र S B B N R, मैंने तो सूत्र बना दिया है, कोडिफाई कर दिया है, सूत्रबद्ध कर दिया है। सूत्र तो पहले से ही था। देखो एक बात मैं बता रहा हूँ, A P L M channel पर भी अलग से बताना है मुझे। आपने बचपन में पाइथागोरस की प्रमेय पढ़ी है? बोलो पढ़ी है कि नहीं? पाइथागोरस का प्रमेय पढ़ा है ना? क्या बताया जाता है? एक समकोण त्रिभुज है, एक भुजा उसकी ए है, दूसरी भुजा बी है, तो जो विकर्ण है ये under root A square plus B square होगा, सब जानते हैं ना? आपने कभी पूछा कि क्यों होगा? सिद्ध करिए। कभी पूछा? किसी से बहस की कि नहीं होगा? हर बार क्या आपने हर फार्मूला जो आपको बताया गया कि ए, ए प्लस बी का whole square equal to A square plus B square plus two A B, कभी आपने टीचर से खड़े होकर कहा कि मुझे आप पर विश्वास नहीं है, ऐसे कैसे होगा? ये बात अलग है कि फार्मूला जिस क्लास में पढ़ाया जाता है उस क्लास के टीचर तो डंडे बजा देते मेरे ज़माने में, अगर कोई ऐसे पूछता। हमने अपने अध्यापकों की वो सब बातें अपनी पुस्तकों में लिखी, वो सब बातें धर्म उद्घोष की तरह स्वीकार की हैं, कैनोनाइजेशंस की तरह स्वीकार की हैं कि इसको अखंड रूप से मान लिया है, बहस नहीं की है, तर्क नहीं किया, कुतर्क नहीं किया, चुपचाप मान ली है। आप में से कई लोग मुझसे बहस करना चाहते हैं कि आप तो एनसीईआरटी को मना करते हो, ये वो सारे लोग तो एनसीईआरटी पढ़ते हैं, तो पढ़ो जाके, जो मर्जी है करो जाके। आप रीजनिंग मैथ्स नहीं पढ़ाते, रीजनिंग मैथ्स बिना पढ़े कैसे पास होंगे? तो पढ़ो जाके reasoning maths. Who says, who says to follow me? मैं आईएएस रैंक से रिटायर्ड हूं, चार बार पीसीएस में सफल हूं, तो मेरा कथन कैनोनाइजेशन है, इसमें तर्क की गुंजाइश नहीं है। पास तभी होंगे जब मेरी बात मानेंगे, जो सदा फेल हैं उनकी बात मानेंगे तो सदा फेल होंगे। सीधा सा ब्रह्मांड का सिद्धांत है। If I have ten rupees in my pocket, I can't give you eleven rupees. If I have knowledge equal to ten unit, I can't give you that knowledge for selection in I S P C S, जिसके लिए बीस यूनिट की नॉलेज की आवश्यकता है। क्योंकि मेरे पास वो बीस यूनिट नॉलेज होती तो मैं सेलेक्ट हो गया होता। मैं हुआ हूं तो मैं दे सकता हूं आपको वो ज्ञान। मानते बने तो मान लीजिए, निकल जाइए, मेरे क्लास भी ज्वाइन मत करिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि उसमें टाइम बहुत लगेगा तो क्लासेस हाजिर हैं। Thank you.